हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Inorganic Chemistry का Revision स्टार्ट करते हैं। आज हम S Block से स्टार्ट करेंगे। पर एक चीज़ आप लोग याद रखिए कि केवल एक बार सुन लेने से ये चीज़ें आपको याद नहीं रहने वाली हैं। तो इसका सही तरीका यही है कि हम मल्टीपल टाइम Revision करें और Fast Revision करें। तो जितनी ज़्यादा बार हम Revision करेंगे हमारा रिटेंशन उतना ज़्यादा रहेगा। तो I will recommend कि एटलीस्ट आप लोग थर्टी टाइम्स तो थर्टी से फिफ्टी टाइम्स आप अगर Revision करेंगे इसका तो चीज़ें आपके रिटेंशन में रहेंगी और सारी रिएक्शंस याद रहेंगी। आप लोग आइज क्लोज करके जो सुन रहे हैं उसको वापस रिवाइज करने की कोशिश करिए और मल्टीपल टाइम इसको करिए, राइट। तो चलिए हम लोग S Block से स्टार्ट करते हैं। S Block में आप लोगों को पता है कि हमारे पास alkali metals and alkaline earth metals होते हैं। Alkali metals के आउटर मोस्ट सेल में एस वन कॉन्फ़िगरेशन होता है और alkaline earth metal में एस टू होता है। तो अगर हम alkali metals को देखें तो alkali metals में आ, ये सॉफ्ट मेटल्स होते हैं। लिथियम को छोड़ दें तो बाकी सारे सॉफ्ट मेटल्स हैं और softness down the group increase करती है। अगर हम ये देखें कि सीजियम तो ऐसा मेटल है जिसका जो मेल्टिंग टेम्परेचर है वो रूम टेम्परेचर के बराबर ही है, 28.7 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो इसको आप अगर हाथ में भी रखोगे तो सीजियम मेल्ट हो जाएगा। तो केवल लिथियम ऐसा है आप जिसको देख सकते हो कि मेल्टिंग टेम्परेचर 180 डिग्री सेंटीग्रेड है। आ, तो डाउन द ग्रुप जाने पर इनके मेल्टिंग टेम्परेचर भी डिक्रीज होते हैं, सॉफ्टनेस भी डिक्रीज होती है। और सीजियम मतलब सारे आप कह सकते हो alkali metals में बीसीसी स्ट्रक्चर होती है। अगर इनकी हम डेंसिटीज देखें तो डेंसिटी इनमें लिथियम, सोडियम, पोटेशियम की डेंसिटी वाटर से कम होती है, रुबिडियम और सीजियम की डेंसिटी वाटर से ज़्यादा होती है। और एक चीज़ आपको हमको लर्न करनी है कि पोटेशियम की जो डेंसिटी है वो सोडियम से कम होती है और सबसे ज़्यादा डेंसिटी सीजियम की होती है। एक चीज़ हमको और लर्न करनी है कि जो ई नॉट ऑक्सीडेशन है वो लिथियम का सबसे ज़्यादा होता है। लिथियम के बाद ऑर्डर रहेगा lithium, caesium, rubidium, potassium, sodium. तो सोडियम का जो ई नॉट ऑक्सीडेशन है वो सबसे कम होता है, ठीक है। डेल्टा एच ऑफ हाइड्रेशन इसके लिए आप कह सकते हो कि एल आई प्लस के लिए डोमिनेटिंग फैक्टर होता है। तो इसका जो डेल्टा एच ऑफ हाइड्रेशन है वो बहुत ज़्यादा होता है। ऑल्दो एंट्रोपी नेगेटिव होगी हाइड्रेशन की वजह से, तो सबसे ज़्यादा जो नेगेटिव एंट्रोपी है वो भी लिथियम के लिए ही होती है। तो हाइड्रेशन जो है वो आयंस का डिक्रीज करेगा, alkali मेटल आयंस का, साथ साथ एंट्रोपी भी जो नेगेटिव वैल्यू है वो डिक्रीज करेगी, ऑल्दो सभी के लिए नेगेटिव होगी। Alkaline earth metals comparatively harder metals होते हैं, इनके कंपेरेटिवली वो ऐसे मेल्ट नहीं होंगे।
एक प्रॉपर्टी हम देखें कि इनका जो फ्लेम में कलर है, इन तो Alkali metals को अगर हम फ्लेम में ले जाएं तो इनमें लिथियम का कलर क्रिम्जन रेड होता है, ये इलेक्ट्रॉन के एक्साइटमेंट की वजह से होता है। तो लिथियम क्रिम्जन रेड है, सोडियम येलो है, पोटेशियम लाइलैक है, वायलेट कलर होता है, ये रुबिडियम वायलेट है, सीजियम ब्लू है। और अगर इनकी वाटर के साथ हम रिएक्शन देखें तो वाटर में हम कह सकते हैं कि लिथियम वाटर के साथ रिएक्शन करके जेंटली रिएक्ट करता है और हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा, लिथियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा। पर अगर हम रिएक्टिविटी देखें तो डाउन the group अगर हम देखें तो सोडियम पोटेशियम रिगुरसली रिएक्ट करते हैं, पोटेशियम तो इग्नाइट भी हो सकता है और रूबिडियम और सीजियम तो एक्सप्लोड भी कर सकते हैं। तो रीजन यहाँ पर इसका ये है कि सोडियम और पोटेशियम के जैसे हम नीचे आते हैं मेल्टिंग टेम्परेचर कम होते हैं, इनके बॉइलिंग टेम्परेचर भी कम होते हैं, तो ये मेल्ट होकर सरफेस पे स्प्रेड हो जाते हैं, जिससे रिएक्टिविटी फास्ट हो जाती है। रूबिडियम और सीजियम नीचे चले जाते हैं, डेंसिटी ज़्यादा है तो वहाँ पर जब हाइड्रोजन गैस इग्नाइट होती है तो वो एक्सप्लोड करती है। Alkaline earth metals में बेरिलियम और मैग्नीशियम कोई कलर शो नहीं करते, कैल्शियम जो है वो ब्रिक रेड शो करता है, स्ट्रांशियम क्रिम्जन रेड करता है और बेरियम जो है एप्पल ग्रीन कलर शो करता है फ्लेम में। ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन देखें तो लिथियम खाली ऑक्साइड बनाता है, सोडियम ऑक्साइड के साथ साथ परऑक्साइड भी बनाता है और बहुत स्मॉल अमाउंट में सुपर ऑक्साइड भी बनाता है। बाकी सब जो है पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम वो तीनों बनाएंगे oxide, peroxide, super oxide. Super oxides में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे, तो परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड की स्टेबिलिटी डाउन द ग्रुप बढ़ती है। लिथियम का साइज बहुत छोटा होने की वजह से, एल आई प्लस का साइज बहुत छोटा होने की वजह से वो परऑक्साइड एंड सुपर ऑक्साइड नहीं बना पाता। इनमें अगर हम देखें तो N A two O two colourless होता है और लेकिन थोड़ा सा इसका जो फेंट येलो कलर दिखाई देता है वो इसमें small amount of super oxide बनने की वजह से दिखाई देता है। और ऑक्साइड्स में अगर हम देखें तो पोटेशियम ऑक्साइड पहले येलो कलर का होता है, रुबिडियम ऑक्साइड येलो कलर का होता है और सीजियम ऑक्साइड ऑरेंज कलर का होता है। These oxides are strong base, basicity increases down the group और इनमें एंटी फ्लोराइट स्ट्रक्चर होती है Alkali मेटल के ऑक्साइड्स में। अगर ये जो ऑक्साइड्स, परऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स को हम देखें तो जो परऑक्साइड्स है अगर उनको हम वाटर में डालें तो हमें NaOH या MOH plus H two O two मिलेगा। सुपर ऑक्साइड जैसे KO2 को वाटर में डिजोल्व करें तो हमें KOH, H2O2 और O2 मिलेगा। और अगर हम एक चीज़ देखें कि जो पोटेशियम सुपर ऑक्साइड है इसका यूज हम स्पेस कैप्सूल्स में करते हैं ऑक्सीजन के सोर्स के फॉर्म में और कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने के सोर्स में। तो KO2 CO2 से रिएक्शन करके K2CO3 बना लेता है और ऑक्सीजन गैस रिलीज करता है और ये KO2CO3 जो है फिर एक्सेस ऑफ CO2 की प्रेजेंस में एक्वस सॉल्यूशन में पोटेशियम बाइकार्बोनेट बना लेती है जो सॉल्युबल हो जाता है वाटर में।
सोडियम पेरोक्साइड की रिएक्शन अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में कराएं तो इसको ऐसे कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, तो इसको हम कहेंगे कि ये कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीडाइज हो जाएगी और कार्बन डाइऑक्साइड और NaOH की रिएक्शन से Na2CO3 बन जाएगा। ऐसे लर्न कर सकते हैं। सिमिलरली हम ये कह सकते हैं कि जो सल्फ SO2 है, सल्फर डाइऑक्साइड है, वो भी Na2O2 से ऑक्सीडाइज होकर सल्फेट में कन्वर्ट हो जाएगी और फिर Na2SO4 बन जाएगा। ऑक्साइड्स को अगर हम वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो हमें हाइड्रोक्साइड मिलेगा। These hydroxides are also, these hydroxides are also strong base और बेसिसिटी डाउन द ग्रुप बढ़ती है। तो except lithium hydroxide all other alkali metal hydroxides are strong base. Basicity increases down the group, they are thermally stable. इसको हम इस तरह भी याद रख सकते हैं कि only alkali metal hydroxides except lithium are thermally stable, all other hydroxides are thermally unstable. तो alkali मेटल में सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम ही थर्मली स्टेबल होते हैं, बाकी सारे थर्मली अनस्टेबल होते हैं। इन हाइड्रोक्साइड में लिथियम हाइड्रोक्साइड को छोड़कर डेलिक्वेशंस नेचर होता है, यानी कि ये वाटर एब्जॉर्ब करके इसमें डिसॉल्व हो जाते हैं, तो और हाईली सॉल्युबल है वाटर में। अच्छा, इन सब में मोस्ट कॉमन जो हाइड्रोक्साइड है वो सोडियम हाइड्रोक्साइड है। सोडियम हाइड्रोक्साइड मेटल्स और नॉन मेटल्स दोनों से रिएक्शन करता है। तो अगर नॉन मेटल्स में सोडियम हाइड्रोक्साइड की रिएक्शन हम हेलोजेंस के साथ देखें तो फ्लोरीन एक्सेप्शनली आप कह सकते हो कि NaOH के साथ में रेडॉक्स रिएक्शन करेगी। तो फ्लोरीन जो है वो वाटर को ऑक्सीडाइज कर सकती है, तो यहाँ पर O2 भी मिल सकता है हमको, OF2 भी मिल सकता है। तो फाइनली फ्लोरीन रिड्यूस होगी HF में, वो NaF में कन्वर्ट हो जाएगी। तो फ्लोरीन को एज ए सोर्स हम यूज कर सकते हैं OF2 बनाने में या ऑक्सीजन बनाने में। बट फ्लोरीन को छोड़कर बाकी तीनों हेलोजेंस अगर हम देखें, क्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन, अगर हम डाइल्यूट और कोल्ड NaOH लेंगे तो इसमें आपके हेलोजन डिस्प्रपोर्शनेट होके NaX और NaOx बनाएगी, hypohalite and hypo sodium halide ये बनाएगी। और अगर हम हॉट एंड कंसंट्रेटेड NaOH लेंगे तो यहाँ पर हेलोजन जो है वो ऑक्सीडाइज होकर प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट तक चली जाएगी, तो NaXO3 sodium halide बनेगा और साथ में NaX बनेगा। तो हेलोजन्स के साथ इस तरह से रिएक्शन है। अगर हम NaOH की सल्फर के साथ रिएक्शन कराएं तो यहाँ पर सल्फर डिस्प्रोपोर्शनेट होके sodium thiosulphate Na2S2O3 plus Na2S बनाती है। और अगर हम सल्फर एक्सेस में लें तो ये जो Na2S है वो Na2S5 तक भी जा सकता है। सिलिकॉन के साथ रिएक्शन करके हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है और सोडियम सिलिकेट बनता है। बोरोन के साथ रिएक्शन करके भी हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है और सोडियम बोरेट बनता है। अच्छा, एक और हम रिएक्शन याद रख सकते हैं कि फॉस्फोरस के साथ अगर ये फॉस्फोरस वाइट फॉस्फोरस होना चाहिए तो वाइट फॉस्फोरस के साथ ये रिएक्शन होके NaOH की रिएक्शन होके रेड फॉस्फोरस रिएक्शन नहीं करता, फॉस्फोरस में डिस्प्रपोर्शनेट हो रहा है। सोडियम हाइपोफॉस्फाइड जिसमें phosphorus plus one oxygen state पे प्लस फोर्जीन पी एस थ्री बनता है।
अच्छा, NaOH जो है वो ऐसे मेटल से रिएक्शन कर सकता है जिनके ऑक्साइड या हाइड्रोक्साइड्स में एम्फोटेरिक नेचर्स होते हैं। तो इनमें आते हैं lead, zinc, tin, aluminium, beryllium. तो इन सब हाइड्रोक्साइड, इन, इन सब मेटल्स के साथ रिएक्शन करके ये, जैसे अगर हम लेड कहेंगे तो लेड का फार्मूला हो सकता है N A two P B O two sodium plumbite या N A two P B O three sodium plumbate. तो लेड में और टिन में ये दो इस तरह का फार्मूला आ सकता है। एल्यूमिनियम में चूंकि प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट तक जाएगा तो A L, sorry, N A A L O two ये बन जाएगा सोडियम मेटा एल्यूमिनेट। इसी तरीके से बेरिलियम में प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है, जिंक में प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है। इस तरह के आपके प्रोडक्ट बन सकते हैं। ये सेम रिएक्शन हम NaOH की इन सब के मेटल ऑक्साइड के साथ भी करा सकते हैं, क्योंकि इनमें एम्फोटेरिक नेचर होता है तो इनके थ्रू भी सेम ही प्रोडक्ट बनेगा। तो NaOH can react with metal जो कि एम्फोटेरिक नेचर है, या इस तरह के मेटल के ऑक्साइड्स, क्योंकि उन-, उनके साथ रिएक्शन करके इस तरह के प्रोडक्ट बनाएगा। NaOH की एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है कि हम कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ अगर इसको हीट करें तो सोडियम फॉर्मेट बनेगा, और सोडियम फॉर्मेट को अगर हम फर्दर फिर से हीट कर दें तो सोडियम ऑक्सलेट बन जाएगा, हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाएगी। अगर हम NaOH की रिएक्शन NO2 के साथ में करा दें तो हमें पता है कि NO2 जो है वो मिक्स्ड ऑक्साइड होता है, वाटर में डिसॉल्व करने पर ही HNO2 और HNO3 दोनों बनाता है। तो यहाँ पर HNO2 और HNO3 के सोडियम सोल्ट बन गए हैं। इस तरह से रिएक्शन को लर्न कर सकते हैं, NaNO2 plus NaNO3। और N2O5 आप कह सकते हो it is anhydride of HNO3 है। तो उसी तरीके से जब इसकी NaOH के साथ रिएक्शन कराएंगे तो हमें NaNO3 मिलेगा। सोडियम हाइड्रोक्साइड को प्रिपेयर करने के लिए या एक तो हम ब्राइन का यूज करते हैं, एक्वस NaCl का यूज करते हैं। तो जब ब्राइन एक्वस NaCl का यूज करते हैं हम तो एनोड पर तो Cl2 gas release होती है, कैथोड पर वाटर का रिडक्शन होता है, तो नेट रिएक्शन हो जाती है NaOH, sorry, NaCl plus water, it will give Cl2 plus H2 plus 2 NaOH। पर इस केस में चूंकि NaCl भी कुछ अमाउंट में बना रहेगा, प्योर NaOH बनाने के लिए हम कास्टनर केलनर सेल का यूज करते हैं। कास्टनर केलनर सेल में हमको ये याद रखना होता है कि जो कंपार्टमेंट है, तीन इसके पार्ट होते हैं, जो कॉर्नर कंपार्टमेंट है लेफ्ट एंड राइट, उसमें हम एक्वस NaCl लेते हैं और बीच वाले कंपार्टमेंट में खाली वाटर लेते हैं। तो जो कॉर्नर कंपार्टमेंट है वहाँ पर मरकरी एन कैथोड का काम करती है और मरकरी की प्रेजेंस में वाटर का रिडक्शन नहीं पॉसिबल होता है, हाइड्रोजन गैस वहाँ पर रिलीज नहीं होती है, rather Na plus ion reduce होते हैं, वो Na में कन्वर्ट होकर मरकरी में डिसॉल्व हो जाते हैं और वहाँ पर अमलगम बन जाता है जो बीच वाले कंपार्टमेंट में आता है सोडियम अमलगम। और यहाँ पर ये एनोड का काम करता है सोडियम अमलगम, बीच वाले कंपार्टमेंट में खाली वाटर होता है। जो आयरन रोड है वो कैथोड का काम करती है। तो ये सोडियम ऑक्सीडाइज होकर Na plus में कन्वर्ट होता है और कैथोड पर रिडक्शन होता है वाटर का, वहाँ पर हाइड्रोजन गैस और OH माइनस आयन रिलीज होते हैं। इस तरीके से प्योर NaOH बीच वाले कंपार्टमेंट में हमको मिल जाता है। बीच वाले कंपार्टमेंट में हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी, कॉर्नर वाले कंपार्टमेंट में क्लोरीन गैस रिलीज होगी।
अच्छा, इसी तरीके से हम कार्बोनेट्स को देख सकते हैं। तो जो Alkali मेटल के कार्बोनेट्स होते हैं वो थर्मली स्टेबल होते हैं एक्सेप्ट लिथियम कार्बोनेट, और alkaline earth metal के कार्बोनेट थर्मली स्टेबल नहीं होते, although down the group thermal stability carbonates की बढ़ती है। सोडियम कार्बोनेट इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, इसको हम सॉल्वे प्रोसेस के थ्रू बनाते हैं। सॉल्वे प्रोसेस में अमोनिया का सोर्स होता है अमोनियम क्लोराइड और कार्बन डाइऑक्साइड का सोर्स होता है कैल्शियम कार्बोनेट। तो अमोनिया, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्शन करके सोडियम बाइकार्बोनेट बनाते हैं और ये सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में फिर हम NaCl लेते हैं, सॉरी अमोनियम बाइकार्बोनेट बना पहले, अमोनियम बाइकार्बोनेट के साथ में फिर हम NaCl लेते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट बनता है। तो ये सोडियम बाइकार्बोनेट कंप्लीटली सॉल्युबल नहीं होता, जो प्रेसिपिटेट होता है उसको हम अलग कर लेते हैं और सोडियम बाइकार्बोनेट को हीट करके फिर हम Na2CO3 बनाते हैं। यहाँ पर एक चीज़ हमको याद रखनी है कि हम पोटेशियम बाइकार्बोनेट नहीं बनाएंगे because sodium bicarbonate is less soluble in water as compare to potassium bicarbonate. और इसका लॉजिक है यहाँ पर कि सोडियम बाइकार्बोनेट में जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है वो लीनियर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, लॉन्ग रेंज हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है जो वाटर में आसानी से नहीं टूटती है। वाइल इन पोटेशियम बाइकार्बोनेट जो बाइकार्बोनेट आयन की हाइड्रोजन बॉन्डिंग है उसमें वो डाइमर बनाता है, तो वाटर में इसको तोड़ना ज़्यादा आसान होता है। सोडियम कार्बोनेट का यहाँ पर जो कंपाउंड मिलता है वो Na2CO3.10H2O मिलता है, इसको वॉशिंग सोडा भी बोलते हैं। इसको अगर हम लगभग 375 केल्विन पर हीट करें तो Na2CO3.H2O मिलता है। इसको इस टेम्परेचर के ऊपर हीट करने पर 375 केल्विन के ऊपर हीट करने पर Na2CO3 मिलता है, एनहाइड्राइड जो है। तो Na2CO3 को हम सोडा ऐश भी बोलते हैं, जो फर्दर फिर डिकम्पोज नहीं होती है क्योंकि carbonates are stable, alkali metal carbonates are stable towards heat और thermal stability down the group बढ़ती है। Alkali मेटल कार्बोनेट्स जो है वो सोल्यूबल है वाटर में, while alkaline earth metal carbonates water में सोल्यूबल नहीं है और solubility down the group decrease करती है। ये कार्बोनेट, सल्फेट, ऑक्सलेट सबके लिए ट्रू होता है। पोटेशियम का एक कंपाउंड है KO3, इसको हम पोटेशियम ओजोनाइड भी बोलते हैं। इसको हम प्रिपेयर कर सकते हैं अगर हम KOH को ओजोन के साथ हीट करें, ड्राई KOH को, तो KO3 मिलता है। KO3 का ऑरेंज कलर होता है, ऑरेंज कलर का सॉलिड होता है। Alkali metals की एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि ये लिक्विड अमोनिया में डिजॉल्व हो जाते हैं और लिक्विड अमोनिया लगभग minus thirty degree centigrade temperature तक एग्जिस्ट करती है। तो लिक्विड अमोनिया में इन मेटल्स को डालने पर मेटल से इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो जाता है और एम प्लस आयन बनता है, साथ में इलेक्ट्रॉन रिलीज होता है। ये दोनों अमोनिया में सॉल्वेट होते हैं। तो सॉल्वेटेड या अमोनिएटेड मेटल आयन भी होता है, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन भी होता है। इन दोनों की वजह से, आयन की वजह से और इलेक्ट्रॉन की वजह से this solution becomes very good conductor of electricity and free electrons की वजह से this solution becomes blue coloured. Dilute solution blue होता है, लेकिन अगर इसको हम कंसंट्रेट करें तो थोड़ा कलर चेंज होकर ब्रोंज कलर होता है। डाइल्यूट सॉल्यूशन पैरामैग्नेटिक नेचर का होता है, इलेक्ट्रॉन सेम स्पिन के होते हैं, लेकिन कंसंट्रेशन बढ़ने पर पैरामैग्नेटिक करेक्टर डिक्रीज होता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स में पेयरिंग स्टार्ट होती है।
और अगर इसको हीट करें तो ये रिएक्शन सोडियम के साथ अमोनिया की रिएक्शन होकर NaNH2 बन जाता है और हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाती है, कलर डिसअपियर हो जाएगा उस केस में। अच्छा, तो यहाँ पर जो NaNH2 बनता है इसकी भी हमको कुछ रिएक्शंस याद रखनी है कि जैसे हम NaNH2 को अगर हम वाटर में डाल दें तो हमें NaOH plus ammonia मिलेगी। हाइड्रोजन गैस के साथ ये रिएक्शन करके NaH plus ammonia बनाएगा। कार्बन मोनोऑक्साइड या कार्बन के साथ अगर हम इसकी रिएक्शन कराएँ तो यहाँ पर सोडियम साइनाइड बनेगा, और अगर हम N2O के साथ रिएक्शन कराएँ तो सोडियम एजाइड मिलेगा हमको। और सोडियम एजाइड का हम यूज कर सकते हैं हाइड्राजोइक एसिड बनाने में, क्योंकि इसका एसिडिफिकेशन करने पर हाइड्राजोइक एसिड हमको मिलेगा। इस तरीके से हम नाइट्रेट देख सकते हैं। हमें पता है कि all nitrates are water soluble, तो एक तो याद रखना है कि all nitrates are water soluble. Alkali metal nitrates जो हैं वो भी वाटर सॉल्यूबल है, और अगर इनको हीट करें और 800 डिग्री सेंटीग्रेड तक हीट करें तो उसे कम रखें टेम्परेचर, तो alkali मेटल नाइट्रेट्स में खासकर वो भी सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम और सीजियम में NaNO2 या MnO2 मिलता है, ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है, नाइट्रो NO2 gas release नहीं होती है 800 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर तक। लिथियम को छोड़कर सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम में ये प्रॉपर्टी याद रखनी है। आ, इन मेटल नाइट्रेट्स को हम 800 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर हीट करेंगे तो फिर ये बाकी नाइट्रेट्स की तरह से बिहेवियर शो करेगा, मेटल ऑक्साइड बनेगा, NO2 मिलेगा, O2 मिलेगा। तो बाकी सब नाइट्रेट्स में सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम को छोड़कर ऑक्साइड NO2 plus O2 मिलेगा। वहां पर भी हमको एक थोड़ा सिल्वर और मरकरी का ध्यान रखना है कि वहां पर जो ऑक्साइड मिलता है वो भी स्टेबल नहीं होती, तो फाइनली वो सिल्वर और मरकरी मेटल फॉर्म में टूट जाते हैं। NaNO2 की एक स्पेशल रिएक्शन याद रखनी है हमको कि अगर हम NaNO2 को in absence of oxygen heat करें तो ये अपने आप में रेडॉक्स रिएक्शन शो करके, डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन शो करके सोडियम नाइट्रेट में, सोडियम ऑक्साइड में प्लस नाइट्रोजन में रिलीज होता है, नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट होता है। तो ये रिएक्शन हमको याद रखनी है। कुछ रिएक्शन हमको नाइट्रेट्स की ये याद रखनी है, जैसे के एन ओ थ्री को हम लेड के साथ रिएक्शन कराएं तो ये नाइट्रेट है, लेड को ऑक्सीडाइज कर देगा लेड ऑक्साइड में और के एन ओ टू मिल जाएगा। ये वैसी रिएक्शन है, अगर हम एच एन ओ थ्री लेते तो लेड ऑक्साइड जो है वो लेड नाइट्राइट, नाइट्राइट में कन्वर्ट हो जाता, तो क्योंकि यहाँ पर एसिड नहीं है इसलिए लेड ऑक्साइड के फॉर्म में हमने छोड़ दिया, फर्क उतना ही यहाँ पर है। हम सोडियम नाइट्रेट को अगर हम कार्बन के साथ रिड्यूस कर दें तो वहाँ पर भी फिर ये एन ए एन ओ टू में रिड्यूस हो जाएगा और कार्बन सी ओ टू में ऑक्सीडाइज हो जाएगा। एक हमको याद रखना है कि जो पोटेशियम है उसके दो कंपाउंड वाटर इनसॉल्यूबल है, एक तो कोबाल्ट के साथ नाइट्रो जो कॉम्प्लेक्स है उसके साथ K three C O N O two whole six, ये वाटर इनसॉल्यूबल है, ये पोटेशियम के टेस्ट में भी काम में आता है, और K C L O four is also water insoluble.
सी ओ टू को एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन कराएं तो लगभग वैसी रिएक्शन है एसिड बेस टाइप की रिएक्शन, लेकिन यहाँ पर साथ साथ में कार्बन का रिडक्शन भी हो जा रहा है, तो इसमें सोडियम फॉर्मेट बन जाता है। ये रिएक्शन को याद रखनी है। सोडियम सल्फेट को कार्बन के साथ रिड्यूस करा दे तो एन ए टू एस मिल जाता है, ये भी हमको याद रखना है। Sodium sulphate dot ten H two O, इसको हम ग्लोबर साल्ट भी बोलते हैं, पर ये ग्लोबर सॉल्ट जो है फ्री स्टेट में हमको नहीं मिलता, सॉल्यूशन में मिलता है। तो when crystallize at below temperature 32.4 degree centigrade, अगर इससे ऊपर ले जाएंगे तो फिर ये एनहाइड्रेट फॉर्म में बाहर आता है, क्योंकि हाइड्रस फॉर्म इनकी स्टेबल नहीं होती है। तो हाइड्रेट ये Alkali metals नहीं होते, alkaline earth metal में पॉजिटिव प्लस टू चार्ज होने की वजह से उनका हाइड्रेशन थोड़ा ज़्यादा आसान होता है। Magnesium sulphate dot seven H two O, इसको हम इप्सम सॉल्ट भी बोलते हैं, और calcium sulphate dot two H two O, इसको जिप्सम भी बोलते हैं। इस जिप्सम को अगर हम वन ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पर हीट करें तो एक मॉलिक्यूल वाटर का निकल जाता है, और अगर आ, उसको फिर प्लास्टर ऑफ पेरिस बोलते हैं, और अगर हम इसको 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर हीट करते हैं तो एनहाइड्रस कैल्शियम सल्फेट मिल जाता है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला हमको इस तरह याद रखना है कि calcium sulphate dot half H two O होता है। Solubility of calcium sulphate at first increases up to a certain point and then decreases with the rise of the temperature. तो कैल्शियम सल्फेट जो है टेम्परेचर बढ़ने पर सॉल्युबिलिटी इसकी कम होती है। अच्छा, एक चीज़ हमको याद रखनी है कि जो magnesium chloride dot six H two है, इसको सीधा सीधा हीट करने पर हमें मैग्नीशियम क्लोराइड एनहाइड्राइड नहीं मिलेगा, because जो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड या हाइड्रोक्साइड है, या हम कहें कि मैग्नीशियम आयन जो है वो उसका हाइड्रोलिसिस हो जाएगा वाटर की प्रेजेंस में, इसलिए फाइनल प्रोडक्ट हमको मैग्नीशियम ऑक्साइड मिलता है। तो एनहाइड्रस मैग्नीशियम क्लोराइड बनाने के लिए हम इसको ड्राई एच सी एल की प्रेजेंस में हीट करना चाहिए। एक रिएक्शन नाइट्रोजन के साथ समझ सकते हैं कि जो Alkali metals हैं वो तो नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन नहीं कर पाते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड वहाँ पे नहीं टूट पाता, बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है। पर मैग्नीशियम मतलब यहाँ पर साइज छोटा होने की वजह से और चार्ज ज़्यादा होने की वजह से जब मैग्नीशियम नाइट्राइड बनता है तो उसकी लेटेस्ट एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, वो एनर्जी केपेबल है नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड तोड़ने के लिए, इसलिए alkaline earth metals नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन करके नाइट्राइड बना देते हैं या आयनिक कंपाउंड्स होते हैं, इनका अगर हम हाइड्रोलिसिस करेंगे तो हमें मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड प्लस अमोनिया मिलेगी। Alkali metals ये रिएक्शन नहीं शो करेंगे एक्सेप्ट लिथियम। अगर इनको हम एयर में बर्न करेंगे मैग्नीशियम को तो magnesium oxide plus magnesium nitride दोनों मिलेगा। सिमिलरली यही हम कार्बन के साथ भी कह सकते हैं कि alkali मेटल कार्बन के साथ रिएक्शन नहीं करते एक्सेप्ट लिथियम, पर alkaline earth metal कार्बन के साथ रिएक्शन के कार्बाइड बनाते हैं। मैग्नीशियम के केस में हमको याद रखना है कि जो स्टेबल कार्बाइड होता है उसका फार्मूला होता है M G two C three और इसके हाइड्रोलिसिस करने से हमको प्रोपाइन मिलती है। कैल्शियम कार्बाइड जो बनता है उसके हाइड्रोलिसिस करने से हमको एसिटिलीन मिलती है, तो इसका मतलब इसमें C two two minus unit होती है। और एल्यूमिनियम कार्बाइड में हमको पता है कि मीथेन बनता है उसके हाइड्रोलिसिस होने से। तो एल्यूमिनियम का जो डायगोनल रिलेशन है वो बेरिलियम के साथ में होगा, तो बेरिलियम में भी उसी तरह से हम कह सकते हैं।
और मैग्नीशियम का जो डायगोनल रिलेशन है वो लिथियम के साथ होता है। एक रिएक्शन और याद रखनी है कि कैल्शियम कार्बाइड जो है वो नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन करके कंपाउंड बनाती है C A C N two. C N two इसका मतलब है कि इसका जो स्ट्रक्चर है उसमें दो नेगेटिव चार्ज होंगे एक एक नाइट्रोजन पे, तो इस तरह की स्ट्रक्चर होगी इसकी। तो इसका हाइड्रोलिसिस करने पर पहले हमको यूरिया मिलता है और यूरिया फर्दर ब्रेक हो जाता है अमोनिया में। तो सी तो इसका हम इसको नाइट्रोलिम भी कहते हैं और इसके हाइड्रोलिसिस करके हम अमोनिया बनाते हैं, तो फर्टिलाइजर के फॉर्म में इसका यूज करते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। NaCl के लिए एक पॉइंट याद रखना है कि इसकी वाटर में सॉल्युबिलिटी काफ़ी हाई होती है। 100 ग्राम वाटर में लगभग 36 ग्राम ऑफ NaCl soluble हो सकता है। बेरिलियम क्लोराइड की एक प्रॉपर्टी याद रखनी है कि सॉलिड स्टेट में ये एक पॉलीमरिक चेन के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है इस तरीके से, जहां पर वैलेंसी इसकी 4 होगी, और वेपर फेज में डायमर फॉर्म में एग्जिस्ट करता है खाली, और फर्दर अगर हम 1200 केल्विन तक इसको हीट करें तो ये मोनोमर फॉर्म में, गैसियस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। तो that's it for alkali metals and alkaline earth metals. इसको हम मल्टीपल टाइम रिवीजन करेंगे।